We have a first look of iPhone 16 Pro Ultra. तो iPhone 16 फैमिली जो लॉन्च होने वाली है 2024 में, तो अभी से ही हमें इसके बारे में अपडेट देने के लिए मिल रही है। तो प्रीवियस अपडेट की बात करो तो हमें ये अपडेट मिल रही थी कि इस बार Apple iPhone 15 Pro Max को न्यू नेम देने वाला है iPhone Pro Ultra, बट लगता है कि इस बार ऐसा नहीं होने वाला। 2024 में जो iPhone 16 pro max होने वाला है उसको रिप्लेस करने वाला है Apple iPhone 16 Pro Ultra के नाम से। तो यही रीजन रहने वाला है कि iPhone 16 Pro Ultra में जो स्क्रीन साइज है वो अल्ट्रा लेवल की होने वाली है। And we have exclusive photo of iPhone 16 Pro Ultra, तो जिसमें आप क्लियरली देख सकते हो कि 2024 में जो iPhone Pro Ultra लॉन्च होने वाला है उसमें हमें 6.9 इंचेस की स्क्रीन मिलने वाली है। तो इस साल जो iPhone 15 Pro Max लॉन्च होने वाला है उसमें हमें विथ मिलने वाली है 76.7 mm एंड 2024 में iPhone 16 Pro Ultra में विथ है वो 77.2 mm की होने वाली है। तो अनडाउटली यहाँ पर जो वेट है वो भी इंक्रीज हो जाएगा। नो डाउट iPhone 16 Pro Ultra को होल्ड करने में तो आपको काफी ज्यादा आसानी रहने वाली है, बट जो वेट है वो काफी इंक्रीज हो जाएगा, जिसके कारण से आपको हैंड पेन फील हो सकता है। iPhone 15 Pro Max से iPhone 16 Pro Ultra ज्यादा टॉलर भी होने वाला है। तो यहाँ पर जो डिमेंशन हमारे पास निकल के आ रही है तो iPhone 15 Pro Max जो टॉलर होने वाला है, जिसकी यहाँ पर डिमेंशन निकल के आ रही है 159.8 mm की, बट 16 Pro Ultra तो वो यहाँ पर 165 mm की हाइट लेके आने वाला है। तो इसके साथ साथ Apple iPhone 16 Pro का भी जो साइज है वो इंक्रीज करने वाला है compare to the iPhone 15 Pro। तो जिस तरह से एप्पल यहाँ पर iPhone 15 एंड 16 Pro की जो डिमेंशन है उसको इंक्रीज करता जा रहा है, उससे ये बात तो कंफर्म हो जाती है कि एप्पल और ज़्यादा स्पेस बना रहा है पेरिस्कोप लेंस को लेके आने के लिए अपने iPhone में। स्टिल हमें ऐसी कोई भी रिलायबल इंफॉर्मेशन नहीं मिल रही कि iPhone 15 Pro Max में जो पेरिस्कोप लेंस होने वाला है उसमें हमें 6x या फिर 10x ऑप्टिकल जूम देने के लिए मिलेगा। हाँ, इस बार जो iPhone 15 Pro है उसमें हमें पेरिस्कोप लेंस देने के लिए नहीं मिलेगा, बट जो iPhone 16 Pro and Pro Ultra होने वाला है उन दोनों ही मॉडल में हमें पेरिस्कोप लेंस देने के लिए मिलेगा। तो एंड इसके अलावा जो 5 जून को WWDC इवेंट होने वाला है एप्पल का, उसमें जो एप्पल iOS 17 लॉन्च करने वाला है उसके बारे में हमें कुछ डिटेल यहाँ पर निकल के मिल रही है कि कौन कौन से जो फीचर है वो एप्पल ऐड करने वाला है जून के मंथ में अपने iPhone 14, 13 एंड 12 में। According to the Mark Gurman यहाँ पर एप्पल इस बार iOS 17 में ऑल राउंडेड परफॉर्मेंस है उसको इंक्रीज करने वाला है एंड मोस्ट इंटरेस्टिंग फीचर जो ऐड होने वाला है वो होने वाला है स्मार्ट डिस्प्ले, जिससे आप अपने लॉक iPhone को भी यूज कर पाओगे। लाइक यहाँ पर calendar, appointments, weather information, notification सबको यहाँ पर आपको न्यू स्टाइल में देखने के लिए मिलेगा। तो ये भी पॉसिबल है कि यहाँ पर ये feature exclusive iPhone 14 Pro and Pro Max में ही देने के लिए मिले, क्योंकि यहाँ पर जो iPhone 14 Pro and Pro Max है उसमें हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देने के लिए मिलती है तो लगता है कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में और ज़्यादा जो न्यू फीचर है वो ऐड होने वाले हैं। एंड इसके अलावा यहाँ पर हमारे पास कुछ फोटो निकल के आ रही है सामने, तो जिससे हमें iOS 17 के और ज़्यादा फीचर उसके बारे में पता चल रहा है। तो इस बार एप्पल फोकस कर रहा है उन लोगों पर जो फिजिकल डिसेबल हैं, जिनको iPhone यूज करने में थोड़ी बहुत जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती थी वो अभी नहीं करनी पड़ेगी। तो फोटो ऐप में यहाँ पर आपको जो फोटो है वो काफ़ी ज़्यादा बड़े थंबनेल में देखने के लिए मिलेगी। फॉन्ट यहाँ पर चेंज होने वाले हैं, कैमरा एप्लीकेशन में, कॉन्टैक्ट लिस्ट में, मैग्निफिकेशन में। तो ओवरऑल जितनी भी एप्लीकेशन आपको iPhone में देने के लिए मिलती है उन सभी का जो साइज है वो आप इंक्रीज कर सकते हो, फॉन्ट चेंज कर सकते हो। अगर आपको iPhone यूज करने में थोड़ी बहुत भी डिफिकल्टी होती है तो iOS 17 आने के बाद आपकी जो डिफिकल्टी है वो काफी हद तक कम होने वाली है। तो।